वेलकम बैक तो दा फाइव मिंट अपडेट्स तो कैसे हैं आप सभी लोग आज फर्स्ट आफ निवेंबर है कल आप सभी ने दिवाली का जोहार मनाया ही होगा आप सभी लोग सेफ होंगे और काफी इंजॉई भी किया होगा आप सभी लोगोंने तो चलिए शुरू करते हैं आज की करेंट अफेर्स बिना किसी देर के पैसे फिलाल मैं आया हुआ हूँ ने निताल में और यहां के नजारे काफी अच्छे हैं तो इसी जानकारी के साथ श जम्मू कश्मीर का विला हो गया था इंडिया में ठीक है और उसी दिन होता है हमारा वर्ल्ड स्विमिंग डे तो विश्व तैराकी दिवस आप जानते हैं कि तैराकी कितना इंपोर्टेंट स्पोर्ट्स है उलम्पिक्स में भी आप देखते होंगे माइकल फिल्प्स ने क सब्सक्राइब और साथ में हमारी सेफटी के लिए बहुत जरूर यह तराकी ठीक है और 27 ऑक्टोबर पर आते हैं तो वर्ल्ड आडियो विज्वल डे हम मनाते हैं ठीक है आप सभी जानते हैं कि आज का सेशन भी हम कहां से ले रहे हैं इंटरनेट के थू ले रहे हैं अगर इंटरनेट ना हो तो एक तरीके से लाइफ रूखी जाती है ठीक है उसके बाद देखिए हम क्या बनाते हैं वर्ल्ड स्ट्रोक डे ठीक है वर्ल्ड स्ट्रोक डे हमारा रेलेटेट है हार्ट की हेल्थ से आप जानते हैं आज कल लोगों को कितना ज्यादा हार्ट सब्सक्राइब कर रहे हैं अच्छा फूड हमारी लैफस्टाइल के लिए बहुत जरूरी है चलिए और क्या होता है हमारा आयूरवेदा डे बी हमारा 29 ऑक्टूबर को होता है यह क्या सकते कि पुराने जमाने से लेके अब तक जितने भी हमारे रिशी मुनी या बहुत सार वेदाचारे रहे हैं उन्होंने डेवलब किया है आयर वेदा को ठीक है और एक बहुत ही एक कह सकते हैं गर्व करने वाली बात है कि हमारे पास कुछ अपनी खुद की इंडियन जिने हमने बहुती रिसरच के बाद मनाए है इसके बाद आते हैं तो 30 अक्टूबर को World Thrift Day थिक है Thrift Day यानि की you know financially कैसे हम बच्चों को सिखा सकते है कि कैसे हमें steps अठाने एक कैसे financially independent बनना है ठीक है अपने फाइनेशल जो भी कदम उठा रहे हैं लाइफ में कैसे हमारे लिए सूटिबल होने वाले है 31st October को Halloween होता है आपको पता हिए Western countries में Halloween बहुत important day है वहाँ पे आप देखते हैं गोस्ट वाले जो fancy dresses होते हैं लोग वहाँ पहनते हैं इस दिन और एक तरीकी से थोड़ा lights का भी त्योहार है जैसे दिवाली में होता है ठीक है इसी ये साथ National Unity Day National Unity Day हम क्यों मनाते हैं भारत रत्न सरदार वल्लब भाई पटेल जीगी जो जैनती है उसके यानि उनकी जो birth anniversary है उसके उपलक्ष में हम मनाते है National Unity Day ठीक है और उसी दिन हमारी celebrate की जाती है Run for Unity ठीक है Run for Unity नाम का event हम celebrate करते है जिसमें दोड़ होती है सब एक साथ दोड़ते है ठीक है जैन आते हैं आज की तारीक यानि 1st November को हम क्या मनाते है National Authors Day ठीक है लेखक मतलब राष्ट्रिय लेखक दिवस और अभी अभी लेखन से ही related है कि उत्राखंड ने अपना Writer's Village स्कीम अभी चालू की है यानि की लेखक गाउं नाम की एक स्कीम उत्राखंड ने भी चालू करी है तो आप जानती है कि शान्ती होगी तो वहाँ पे आप अच्छे से अपना लिख पाएंगे अपना ये सारे काम कर पाएंगे तो और कौन से दिन है जिन देखिए National Vinegar Day और World Vegan Day देखिए वीगन क्या होता है वीगन एक तो होता है vegetarian लेकिन vegetarian लोग भी milk product consume करते है ठीक है और milk product हमारा लिया जाता है animals से ठीक है जितने भी dairy product होते हैं वो animals से लिए जाते हैं लेकिन vegan लोग इसके सक्त खिलाफ हैं क्योंकि जो dairy product हैं जो हम animals से ले रहे हैं उसके लिए animals का इस्तमाल कर रहे हैं उनके बच्चों के हिस्से का दूद हम ले रहे हैं साथ में जब animal दूद लेने लाइक नहीं रहता हो उसके बाद उसे slaughter कर दिया जाता है तो एक तरीके से वो animals हमारे लिए जान दे रहे हैं सिर्फ हम उनसे दूद ले रहे हैं इस वज़े से उनको पालने और बाद में उनको मार भी दे रहे हैं तो यह जो कुरूरता है से रोकने के लिए लोग वीगन बनने है आजकर आप जानते हैं सन्यासी से जोड़ा हुआ है तो करनाटका फॉर्मेशन दे इसी दिन करनाटका का फॉर्मेशन होगा लेकिन किस साल में फॉर्मेशन हुआ था ये आप मुझे बताएंगे ये भी आप मुझे बताएंगे कमेंट सेक्शन में ठीक है तो चलिए अब बढ़ते हैं आज के करेंट अफेस की तरफ ठीक है ये MCQ क्वेशन होने वाले हैं और आप मुझे इनके करेक्ट आंसर बताएंगे और कमेंट भी करेंगे ठीक है तो ये आप बताएंगे तो देखिए इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा option A यानी की एक मुझे आप्शन A यानी की 2% ठीक है 2% हमारा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उसके बाद बढ़ते हैं अपने second question की तरफ जो कि है at present वाट इस इंडिया ज पोजिशन इन टरम्स ऑफ इन्वेस्मेंट इन सेटकॉम सर्विसेज सेक्टर ग्लोबली ठीक है तो देखिए वर्थबान में भारत वैश्व की स्तरफ पर इसका करेक्ट आंसर आप मुझे बताएंगे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा देखिए फोर्थ यानिकी टी ठीक है फोर्थ डी ऑप्शन तरन बढ़ते हैं अपने third third question की तरफ जो कि है recently the seventh anti-submarine warfare shallow watercraft dash launched for the Indian Navy ठीक है तो इसका correct answer आप मुझे बताएंगे क्या हो जाएगा इसका correct answer आप बताएंगे क्या हो जाएगा इसका correct answer हो जाएगा अब है तो अब है नाम का एक anti-submarine warfare you know जो है watercraft जो हमने भी launch किया है उसका नाम है अब है ठीक है fourth question पर आते तो where was the climate and health Africa conference 2024 organized recently ठीक है confusion कहां हुआ है ठीक है कहां हुआ है तो इसका correct answer आप मुझे बताएंगे इसका correct answer आप मुझे बताएंगे क्या हो जाएगा तो देखिए इसका correct answer हमारा हो जाएगा जिंबावे ठीक है जिंबावे बढ़ते अपने fifth question की तरह where among the following has the zero waste model initiative been started तो देखिए निमलिकित में से कहां zero waste model की पहल की गई है या नि देखिए zero waste model होता है जहां पर हम जो कुछ भी बना रहे है न उससे waste का generation ना हो या जो waste भी generate हो रहा है उसका भी हम उपयोग कर लेंगे तो यह कहां पर हुआ है यह कहां पर हुआ है यह हमारा हुआ है जैपुर में ठीक है जैपुर में और देखिए नीचे figure में आप देख सकते हैं हमारा fourth anti-submarine warfare craft जिसका नाम है अजय ठीक है यहां पर China's belt and road initiative BRI sometimes known as the new silk road launched ठीक है तो इसका correct answer आप मुझे पताएंगे इसका correct answer आप पताएंगे उसका correct answer हो जाएगा 2013 ठीक है 2013 ठीक है 2013 में launch हुआ था ने बढ़ते हैं हमने 7th question की तरफ जो की है who has recently been appointed as a chairman of airport authority of India AAI यानी हाली में किसे किसको विमान पत्तन प्रादिकरण के अध्यक्ष न्युक्त किया गया है ठीक है तो इनका नाम हो जाएगा विपन कुमार जी आप figure में देख रहा है यही है हमारे विपन कुमार जी ठीक है इनको IS अधिकारी रह चुके है हमारे और अब इन्हें AAI का chief बनाए गया है ठीक है तो चलिए बढ़ते हैं अगले question की तरफ in which country is Brazil the recently discussed country located ठीक हाल ही में चर्चा में रहा देश ब्राजील किस ब्राजील देश किस में अवस्थित है किस में यानि किस continent में किस महाद्वीब में अवस्थित है आप यह बताएंगे तो देखिए इसका correct answer हो जाएगा हमारा South America South America है नी दक्षणी अमेरिका हो जाएगा और यहाँ आप map में देख पा रहे होंगे हमारा दक्षणी अमेरिका इसमें देखिए आप Brazil देख पा रहे होंगे Brazil ठीक है ब्राजील के हमारे कई सारे neighbors है फ्रेंच गवाना हो गया सुर अपने तो देखिए दीपोट्सव इन 2024 ऑन घाट्स ऑफ विच रिवर बैंक अग्रेंड डीपोट्सव हैस बीन ऑगनाइज यानि दीपोट्सव दो हजार चौबिस में किस नदी तटके घाटों पर भवित दीपोट्सव का आयोजन हुआ है तो देखिए इसका correct answer आप बत साम है उनकी नगरी अयोध्या जो है सिच्वेटेड है आप जानते ही है वहाँ पर राम मंद्र का निर्मान भी हुआ है तो सरी नोधी के तट पर एक ग्रेंड दीपोट्सव हुआ है इस बार लगबग 28 लाख द्वीब वहां पर जलाए जाए जाएंगे यह भी आप फिग ही किया होगा सामने मैप लगा हुआ है तो इसका आप बताई सकते हिमाचल प्रदेश और यह रहा हमारा मैप में हिमाचल प्रदेश इसके जो में सिटी है वह आप देख सकते हैं चंबा कांगरा कुलू मनाली शिमला ठीक है स्वारी मंडी था और यह हमारा एक नौधन स्ट है जिसकी बाउंडरी किसके से लगती है लद्दाग से लगती है जम्मुकश्मीर से लगती है चंडीगर से लगती है उत्राखंड से लगती हो थोड़ा से बाउंडरी उत्तर प्रदेश से भी लगती है ठीक है इंटरनेशन बाउंडरी हमें लगती है चाइना से ठीक है इ देखिए हमारा अगला क्वेशन है 11th on which of the following dates the 9th आयोरवेदा नैशनल आयोरवेदा डे has been celebrated तो इसका correct answer आप मुझे पताएंगे और इसका correct answer आप मुझे पताएंगे और 29th of October ठीक है इंडिया's total gold reserve held by the Reserve Bank of India has reached approximately how many metric tons तो देखिए इसका correct answer हो जाएगा 855 metric ton देखिए gold reserve किसी भी country में होना बहुत ही ज़रूरी है और gold reserve के होने से क्या होता है मैं बदाता हूँ आपको देखिए अगर आपके पास जितना ज़़ा gold reserve है आपको विश्व बैंक कहीं से भी उतने ही आसानी से loan मिल सकता है आपकी अर्थेवस्ता उतनी ही मस्बूत होगी दूसरे देशों का भरोसा आप पर बढ़ जाता है और संकट की स्थिती में आप अपने देश को काफी आगे तक बचा के रख सकते हैं युद्ध की स्थिती में आपने काफी लंबे समय तक कंट्रोल पा सकते हैं उस चीज़ पर अगर आपके बस पैसे हैं तो ठीक है बढ़ते हैं अपने 13 कोशन की दरफ तो इसका करेक्ट आंसर आप मुझे बताएंगे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक लाग करोड भाई देखिए आप जानते ही हैं कि चुनावों में सबसे ज़ादा पैदा खर्च होता इंडिया में ठीक है एक लाग करोड भाई बहुत बड़ा अमाउंट होता है इससे पता नहीं कि कितना डेवलपमेंट हो जाए ठीक है इतनी तो लगबग हमारी GST का लेक्शन हो बाता है तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले कोशन की तरफ जो की है रिसेंटली तो देकि इसका करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा ओप्शन ए यानि की 4 ठीक है तो देखिए यह हमारा हो जाएगा गुजराथ ठीक है गुजराथ आज आज आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा क्योंकि आज मैं थोड़ा सा बाहर हूँ लेकिन करेंट अफेस डालना नहीं बूल रहा हूँ बिल्कुल भी आपके लिए तो थोड़ी से नॉइस का इशू आपको रहेगा वीडियो में ठीक है और साथ ही साथ देखिए आज थोड़ा फॉर्मेट चेंज है क्योंकि मोबाइल से अप्लोड करना पट रहा है तो उसके लिए माफी जाओँगा लेकिन थैंक्यू सो मच अगर आपने वीडियो यहां तक देखिए और आखिर में यह कहना चाओँगा अभी भी हैपी दिवाली भलेकल हमारी बीच चुकी है और सब्सक्राइब तो मैं चैनल प्लीज और हैवा गूड डे थैंक्यू सो मच